हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग मैथ्स का chapter 8 exercise 8.4 आगे कंटिन्यू करेंगे। Question Number 5 से। फर्स्ट पार्ट है cosec theta minus cot theta whole square is equal to 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta. ऐसे आइडेंटिटीज इस Question Number 5 में दी गई हैं। 10 पार्ट्स हैं, हर पार्ट को हमें प्रूव करना है। तो एल एच एस हम शुरू करते हैं। L H S is equal to cosec theta cosec theta minus cot theta whole square. This is equal to cosec theta होता है 1 upon sine theta minus cot theta होता है cos theta upon sine theta और फिर ये वाला whole square. This is equal to sine theta और साइन थीटा का हम एलसीएम लेंगे तो साइन थीटा आएगा। साइन थीटा से साइन थीटा को डिवाइड करेंगे 1 आएगा, 1 इंटू वन वन, बीच में माइनस का साइन आएगा। साइन थीटा से साइन थीटा को डिवाइड करेंगे 1, 1 into cos theta cos theta, फिर ये वाला होल स्क्वायर। ये 1 माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर बन रहा है तो उसको हम लोग 1 माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकते हैं। और साइन थीटा का स्क्वायर हो गया sine square theta. This is equal to ये 1 माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है तो इसको हम लोग दो बार लिख सकते हैं, 1 minus cos theta into 1 minus cos theta whole upon में ये साइन स्क्वायर थीटा की जगह हम 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। फॉर्मूला होता है ये। This is equal to 1 minus cos theta into 1 minus cos theta whole upon इस 1 को हम लोग अगर 1 स्क्वायर लिखते हैं तो कोई हर्ज नहीं है। फिर ये बन रहा है 1 square minus cos square theta, यानी कि A square minus B square. Formula क्या होता है, A plus B into A minus B. A की जगह क्या है 1 प्लस बी की जगह है cos theta into A minus B, A की जगह 1 माइनस बी की जगह कॉस थीटा।
वन माइनस कॉस थीटा से one minus cos theta cancel हो गया। अब हमारे पास बचा क्या, one minus cos theta upon one plus cos theta, और यही हमारा आर एच एस था, है ना, यहाँ पर R H S, hence proved. अब हम इसका सेकेंड पार्ट देखते हैं। सेकेंड पार्ट है cos A upon one plus sine A plus one plus sine A upon cos A is equal to two sec A. यहाँ भी हम एल एच एस से शुरू करेंगे। L H S is equal to cos A upon one plus sine A plus one plus sine A upon cos A. This is equal to one plus sine A और कॉस ए का एलसीएम क्या हो जाएगा, one plus sine A into cos A. One plus sine A से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास बचेगा कॉस ए, और cos A into cos A हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, बीच में प्लस का साइन आएगा। फिर कॉस ए से इस एलसीएम को डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, one plus sine A, one plus sine A into one plus sine A क्या हो जाएगा, वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, ऐसे। दिस इज इक्वल टू, अब हम लोग cos square A plus A plus B का होल स्क्वायर हो गया ए, इसको ब्रेक करें हम लोग तो क्या होता है, ए स्क्वायर यानी कि वन का square one plus two A B यानी कि two into one into sine A कितना हो जाएगा, two sine A plus B square यानी कि साइन ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, sine square A whole upon one plus sine A into cos A. ये ज्यों का त्यों लेकर आए अभी हम। This is equal to cos square A होता है one minus sine square A, one minus sine square A, सारे आइडेंटिटीज आपको याद करके रखनी पड़ेंगे। Plus one plus two sine A plus sine square A whole upon one plus sine A into cos A. Minus sine square A और plus sine square A cancel हो गया। अब हमारे पास बचा क्या, this is equal to one plus one two plus two sine A whole upon one plus sine A into cos A, this is equal to, यहाँ से टू कॉमन ले सकते हैं, टू यहाँ भी और टू यहाँ भी, टू कॉमन ले लेंगे तो अब यहाँ टू से टू को डिवाइड करें तो वन बचेगा ना, प्लस इस टू से इसको डिवाइड करें टू साइन ए को तो टू कैंसिल होकर के केवल हमारे पास साइन ए बचेगा, whole upon one plus sine A into cos A. Sine A one plus sine A से one plus sine A cancel हो गया तो हमारे पास बचा क्या, टू अपॉन कॉस ए, या फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं टू इंटू वन अपॉन में cos A, two one upon cos A कितना होता है सेक ए, और यही हमारा आर एच एस था, है ना, यहाँ पर आर एच एस, तो ये हो गया प्रूफ, हैंस प्रूव्ड। इसी तरह इसका थर्ड पार्ट है tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta is equal to one plus sec theta cosec theta. शुरू कर हम लोग एल एच एस से। L H S is equal to tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta. अब देखिए सेक थीटा होता है one upon cos theta, cosec theta होता है वन अपॉन साइन थीटा होता है ना। इस करते हैं इस टेन और कॉट को हमको एल एच एस में साइन और कॉस के टर्म में चेंज कर देना चाहिए और ये इजीली चेंज हो जाएगा। This is tan theta होता है sine theta upon cos theta whole upon one minus cot theta होता है cos theta upon sine theta plus cot theta होता है cos theta upon sine theta whole upon one minus tan theta, यानी कि वन माइनस टेन थीटा होता है sine theta upon cos theta. Change हो गया उसमें। अभी आया sine theta upon cos theta whole upon, इसका अगर हम लोग एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो यहाँ आ जाएगा साइन थीटा और यहाँ ऊपर हो जाएगा sine theta minus cos theta. वो क्यों जी, इसका अपॉन में कुछ नहीं तो वन है, वन और साइन थीटा का एलसीएम साइन थीटा, वन से साइन थीटा को डिवाइड करेंगे साइन थीटा ही आएगा, साइन थीटा से वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन थीटा आएगा, बीच में माइनस का साइन आएगा, साइन थीटा से साइन थीटा को डिवाइड करो वन आएगा, one into cos theta cos theta होगा प्लस, ठीक उसी तरह इधर भी cos theta upon sine theta whole upon, यहाँ पर एलसीएम हो जाएगा कॉस थीटा और ये हो जाएगा cos theta minus sine theta. जैसे यहाँ पर एलसीएम लेके सॉल्व किया था यहाँ भी सॉल्व करेंगे तो ये चीज़ आएगा। अब देखिए आगे इधर हम ले लेते हैं, this is equal to sine theta upon cos theta into sine theta upon sine theta minus cos theta, पलट गया ये, फिर बीच में ये प्लस का साइन आया, फिर ये कॉस थीटा यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं अपॉन साइन थीटा इंटू ये हो गया ऊपर जाकर कॉस थीटा अपॉन में cos theta minus sine theta. This is equal sine theta into sine theta, ये हो गया sine square theta upon cos theta into sine theta minus cos theta. ऊपर ये हो गया cos theta into cos theta cos square theta, नीचे हो गया साइन थीटा इंटू, अब देखिए यहाँ है cos theta minus sine theta, यहाँ है sine theta minus cos theta, तो इसको भी अगर sine theta minus cos theta करना पड़ेगा यानी कैसे पलटना पड़ेगा, तो यहाँ वाला साइन पलट जाएगा, ये प्लस में है तो ये माइनस में हो जाएगा, तो ये मैं माइनस में कर कर इसको सीधा कर लेता हूँ, उससे क्या होगा हमें एलसीएम लेने में आसानी हो जाएगी। तो ये हो जाएगा sine theta minus cos theta, ऐसे हो गया। अब हमारे लिए एलसीएम लेना आसान हो गया, cos theta sine theta minus cos theta sine theta sine theta minus cos theta का एलसीएम हो जाएगा cos theta sine theta into sine theta minus cos theta, ऐसे।
अब cos theta sine theta minus cos theta से इस एलसीएम को डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा, साइन थीटा आएगा। साइन थीटा से साइन स्क्वायर थीटा को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, साइन क्यूब थीटा माइनस फिर sine theta sine theta minus cos theta से इसको डिवाइड करें तो बचेगा क्या, कॉस थीटा। कॉस थीटा से कॉस स्क्वायर थीटा को मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा ये कॉस क्यूब थीटा। अब ऊपर बन गया ये a cube minus b cube का फॉर्म, यानी कि अब हम लोग a cube minus b cube का फॉर्मूला यहाँ पर यूज करेंगे। क्या होता है formula a cube minus b cube का, ए माइनस बी यानी कि sine theta minus cos theta into a square यानी कि sine square theta plus a b sine theta into cos theta plus b square यानी कि cos square theta whole upon cos theta sine theta into sine theta minus cos theta. Sine theta minus cos theta से ये sine theta minus cos theta cancel हो गया। अब हमारे पास क्या बचा, sine square theta plus cos square theta होता है वन, इज इक्वल टू हो गया one plus sine theta cos theta upon ये कॉस थीटा साइन थीटा। अब हम लोग इसको अलग-अलग ब्रेक करके लिख सकते हैं। अलग-अलग ब्रेक करके लिखेंगे तो क्या बनेगा, one upon cos theta sine theta plus फिर ये sine theta cos theta upon cos theta sine theta. अब ये कॉस थीटा साइन थीटा से sine theta cos theta cancel हो जाएगा, कॉस से कॉस साइन से साइन, तो क्या हो जाएगा कट के वन अपॉन वन, यानी कि वन बचेगा ये। आगे क्या हुआ उसके बाद वाली कहानी मैं इधर लिख दे रहा हूँ। This is equal to one upon cos theta हो गया sec theta, one upon sine theta हो गया cosec theta plus one upon one हो गया वन। इसको सीधा घुमा कर हम लोग लिख दें तो one plus sec theta cosec theta बन जाएगा, और यही हमारा यहाँ पर आर एच एस है। तो is equal to R H S hence proved, ये प्रूफ हो गया।
अब हम देखते हैं नेक्स्ट फोर्थ पार्ट है one plus sec A upon sec A is equal to sine square A upon one minus cos A. L H S से शुरू करते हैं। L H S is equal to one plus sec A upon sec A, this is equal to one plus sec A होता है one upon cos A whole upon sec A होता है वन अपॉन में cos A, this is equal to हो गया cos A plus one upon cos A whole upon one upon cos A, this is equal to इसको हम लोग लिख सकते हैं one plus cos A upon cos A into ये पलट करके कॉस ए अपॉन वन हो जाएगा। कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो गया तो हमारे पास बचा क्या वन प्लस कॉस ए। अब हम लोग आर एच एस कैरी करके देखते हैं। R H S is equal to sine square A upon one minus cos A, this is equal to sine square A के लिए हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं one minus cos square A upon one minus cos A, this is equal to यहाँ कुछ नहीं तो वन स्क्वायर हम लिख सकते हैं, यानी कि अब ये बन गया A square minus B square, जिसका फॉर्मूला होता है A minus B into A plus B. A की जगह वन माइनस बी की जगह cos A, A minus B into A plus B, A की जगह वन प्लस बी की जगह है cos A whole upon one minus cos A. One minus cos A से one minus cos A cancel हो गया और हमारे पास बच गया वन प्लस कॉस ए। तो एल एच एस का भी सॉल्व करने पर वन प्लस कॉस ए ही आया था और आर एच एस को भी सॉल्व करने पर वन प्लस कॉस ए ही आया। Therefore L H S is equal to R H S, hence proved. अब fifth part, cos A minus sine A plus one upon cos A plus sine A minus one is equal to cosec A plus cot A. Using the identity, एक आइडेंटिटी यूज करने के लिए बोल रहा है क्वेश्चन में ही, और वो आइडेंटिटी है cosec square A is equal to one plus cot square A. इस आइडेंटिटी को यूज करके ये प्रूफ करना है। तो इसको हम यहाँ पर इक्वेशन वन ले लेते हैं, जहाँ यूज करेंगे वहाँ इसका रेफरेंस दे देंगे। तो शुरू करते हम लोग एल एच एस से, cos A minus sine A plus one whole upon cos A plus sine A minus one. अब हम क्या करें, कॉस ए के होता है one upon sine A, cot A होता है cos A upon sine A. दोनों के डिनोमिनेटर में साइन ए आ रहा है, उसी साइन ए से इस एल एच एस के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को भी हम डिवाइड कर दे रहे हैं। तो ये बन जाएगा cos A upon sine A minus sine A upon sine A plus one upon sine A whole upon cos A upon sine A plus sine A upon sine A minus one upon sine A. क्या किया हमने, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को साइन ए से डिवाइड किया है। चाहे तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं dividing numerator and denominator both by sine A. ये काम हमने किया है। तब ये क्या बन गया, कॉस अपॉन साइन ए, ये हो गया cot A minus sine A upon sine A cancel होकर के क्या हो जाएगा one plus one upon sine A क्या बनेगा cosec A whole upon cos upon sine A cot A plus sine A upon sine A cancel होकर के क्या हो जाएगा one minus one upon sine A क्या होगा कॉसेक ए। अब हमको आर एच एस में cosec A plus cot A चाहिए, क्यों ना हम लोग इसी से इस एल एच एस के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, तो क्या हो जाएगा ये Cot A minus one plus cosec A into cosec A plus cot A, ये जो चाहिए उसी से मल्टीप्लाई करें हम, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। डिनोमिनेटर यहाँ पर है cot A plus one minus cosec A into फिर यही चीज cosec A plus cot A. अब हम क्या करेंगे, ऊपर ज्यों कहते हुए रहने देंगे, नीचे हम मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ऊपर का ज्यों कहते हुए हम उतारें cot A minus one plus cosec A into cosec A plus cot A whole upon cosec A into cot A क्या हो जाएगा, cot A cosec A, cosec A into one क्या हो जाएगा, प्लस कॉसेक ए, फिर plus into minus minus cosec A into cosec A क्या हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर ए। अब कॉट ए से मल्टीप्लाई करें, plus into plus plus cot A into cot A cot square A, फिर प्लस इंटू प्लस प्लस और cot A into one cot A, plus into minus minus cot A into cosec A cot A cosec A, ये हो गया। अब यहाँ cot A cosec A plus में और यहाँ कॉट ए कॉसेक ए माइनस में है, तो ये दोनों कैंसिल हो गया। अब जो बचा उसको हम लोग लिखें, ये है cot A minus one plus cosec A into cosec A plus cot A whole upon नीचे क्या बचा, cosec A minus cosec square आ गया ना, बोला था ना क्वेश्चन में कि कॉसेक स्क्वायर ए की जगह ये रखना one plus cot square A, तो हम इसको रख दे रहे हैं one plus cot square A plus cosec square A की जगह ये आ गया। अब ये वाला चीज लिखे cot square A plus cot A, कहां से आया ये, from first, this is equal to cot A minus one plus cosec A into cosec A plus cot A whole upon cosec A minus into plus minus one, फिर minus into plus minus cot square A plus cot square A plus cot A, minus cot square A और plus cot square A cancel हो गया। अब हमारे पास क्या बचा, जो बचा उसको अब हम लोग लिखे, नेक्स्ट पेज पर चले। दिस इज इक्वल टू, अब क्या बचा यहाँ पर, cot A minus one plus cosec A, cot A minus one plus cosec A into यहाँ क्या बचा, cosec A plus cot A, cosec A plus cot A whole upon नीचे क्या बचा, cot A minus one plus cosec A, cot A minus one plus cosec A, तो लिखे उसको हम लोग cot A minus one plus cosec A. अब यही चीज यहाँ नीचे है, वही चीज यहाँ पर ऊपर है, ये दोनों आपस में कैंसिल हो गया। तो अब हमारे पास बचा क्या, cosec A plus cot A, और यही हमारा आर एच एस था, ये प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। अब हम देखते हैं next part, question number 6, 1 plus sine A upon 1 minus sine A is equal to sec A plus tan A. इसकी भी शुरुआत हम एल एच एस से करते हैं, root under 1 plus sine A upon 1 minus sine A. अब इसको हम लोग रेशनलाइज कर देते हैं, root under 1 plus sine A upon 1 minus sine A. ये जो डिनोमिनेटर है इसी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, यहाँ का साइन चेंज करके, यहाँ माइनस है तो उसको प्लस कर दे रहे हैं, यानी कि हो जाएगा 1 plus sine A upon 1 plus sine A, ऐसे। दिस इज इक्वल टू, अब ऊपर हो गया 1 plus sine A into 1 plus sine A, यानी कि 1 प्लस साइन ए का स्क्वायर, और नीचे हुआ A minus B into A plus B जो होता है A square minus B square, A square मतलब 1 का स्क्वायर 1 माइनस बी स्क्वायर यानी कि साइन स्क्वायर ए, पूरा ये रूट के अंदर है।
This is equal to root under one plus sine A whole square upon one minus sine square A होता है cos square A. This is equal to, ये रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये भी और ये भी, तो बचेगा क्या हमारे पास one plus sine A upon cos A. This is equal to, ये अलग अलग करके हम लिख दें तो one plus cos A plus sine A upon cos A हो जाएगा। वन अपॉन कॉस ए होता है sec A plus sine A upon cos A होता है टेन ए, और यही हमारा यहाँ पर आर एच एस है, is equal to R H S, hence proved. अब हम देखें seventh part, sine theta minus two sine cube theta whole upon two cos cube theta minus cos theta is equal to tan theta. L H S से शुरू करें, L H S is equal to sine theta minus two sine cube theta whole upon two cos cube theta minus cos theta. This is equal to, अब इन दोनों में से साइन थीटा कॉमन निकल जाएगा, तो हमारे पास बचेगा क्या, साइन थीटा कॉमन निकल गया तो वन माइनस और ये बच जाएगा two sine square theta whole upon, इसमें से हम लोग कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे तो क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा two cos square theta minus one. This is equal to sine theta upon cos theta, यही हो गया टेन थीटा इंटू ये one minus two into sine square theta होता है one minus cos square theta whole upon two cos square theta minus one. This is equal to tan theta into one minus into plus minus two into one two minus into minus plus two cos square theta upon two cos square theta minus one.
This is equal to ये tan theta into two cos square theta, one minus two क्या हो जाएगा minus one upon two cos square theta minus one. अब यहाँ भी two cos square theta minus one है और यहाँ भी two cos square theta minus one है, तो ये दोनों क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो हमारे पास क्या बच गया, केवल tan थीटा बच गया और यही हमारा यहाँ पर आर एच एस था, is equal to R H S, hence proved. अब हम देखें इसका एट्थ पार्ट, पेज हम पलट लेते हैं। Eighth part, sine A plus cosec A whole square plus cos A plus sec A whole square is equal to seven plus tan square A plus cot square A. शुरू करा हम एल एच एस से, sine A plus cosec A whole square plus cos A plus sec A whole square. और ये बना ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये भी बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो उसी पर हम लोग इसको आगे कैरी करें, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी कि sine square A plus two A B यानी कि two into sine A cosec A plus B square यानी कि कॉसेक स्क्वायर ए। फिर यहाँ भी वही फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि प्लस ए स्क्वायर यानी कि cos square A plus two A B यानी two into cos A into sec A plus B square यानी कि sec square A. This is equal to sine square A plus cos square A, ये दोनों एक साथ हम कर देंगे Sine square A plus cos square A, इसका फॉर्मूला होता है one, sine square A plus cos square, तो ये वन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये दोनों एक साथ चलेगा, बचा ये। तो ये क्या हो रहा है, sine A into cosec A कितना होता है वन। ये फॉर्मूला आपको पता रखा है और समझा भी रखा है कि कैसे होता है। साइन ए इंटू कॉसेक ए भी वन अपॉन साइन ए होता है, है ना। साइन ए से साइन ए कैंसिल होकर केवल वन बचा, तो वन और इंटू टू कितना हो जाएगा ये two plus cosec square A, आपको फॉर्मूला बताया था होता है one plus cot square A, तो इसकी जगह हम लिख देंगे one plus cot square A. अब आ जाइए यहाँ पर कॉस इंटू सेक ए वन होता है, ये आपको बता रखा है कैसे होता है वो भी आपको बता रखा है। ये कॉस ए है इंटू सेक होता है वन अपॉन में कॉस ए, कॉस ए से कॉस ए कट करके केवल वन बचता है और वन इंटू टू क्या हो जाएगा टू, तो ये रहा plus two plus sec square A, इसका फॉर्मूला आपको बता रखा है, ये होता है one plus tan square A. This is equal to sine square A plus cos square A one plus ये टू प्लस ये वन प्लस ये कॉट स्क्वायर ए प्लस ये टू प्लस ये वन प्लस ये tan square A. This is equal to one plus two three plus one four plus two six plus one seven plus ये tan square A plus ये कॉट स्क्वायर ए, और यही हमारा यहाँ पर आर एच एस था, is equal to R H S, ये प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। नेक्स्ट है नाइन्थ पार्ट, पेज पलटते हम लोग। ये है cosec A minus sine A into sec A minus cos A is equal to one upon में tan A plus cot A. फिर एल एच एस से शुरू करें हम लोग। L H S is equal to cosec A minus sine A into sec A minus cos A, this is equal to cosec A होता है वन अपॉन में साइन ए माइनस ये साइन ए, into sec A होता है one upon cos A minus ये cos A. This is equal to, अगर यहाँ हम एलसीएम ले ले तो ये हो जाएगा साइन ए और यहाँ आएगा one minus sine square A into, यहाँ एलसीएम ले तो एलसीएम हो जाएगा कॉस ए और यहाँ हो जाएगा one minus cos square A. This is equal to one minus sine square A होता है cos square A upon sine A into one minus cos square A होता है sine square A upon cos A. Sine A से ये स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और कॉस ए से ये वाला स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा क्या, cos A sine A, cos A sine A. ये एल एच एस का वैल्यू आ गया। अब इसी तरह हम आर एच एस कैरी करके देखते हैं। R H S is equal to one upon tan A plus cot A, this is equal to one upon tan A होता है sine A upon cos A plus cot A होता है cos A upon sine A. One upon इसका एलसीएम ले लेते हैं, कॉस और साइन ए का हो जाएगा cos A into sine A. Cos A से कॉस ए साइन ए को डिवाइड करके कितना आंसर आएगा साइन ए, और sine A into sine A कितना हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, बीच में प्लस का साइन आ जाएगा। साइन ए से कॉस ए साइन ए को डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा कॉस ए, और कॉस ए से इस कॉस ए को मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा cos square A. One upon sine square A plus cos square A, one upon cos A sine A, this is equal to one into ये पलट जाएगा तो ये हो जाएगा cos A sine A upon one, यानी कि फाइनली बचेगा cos A into sine A. और यही हमारा सॉल्यूशन आया था एल एच एस का भी और यही आया आर एच एस का भी। तो क्या हो गया, therefore L H S is equal to R H S, hence proved. ये भी प्रूव्ड हो गया। अब हम देखें tenth part. Tenth part ये है one plus tan square A upon one plus cot square A is equal to one minus tan A upon one minus cot A whole square is equal to tan square A. अब हम लोग इसको शुरू करें एल एच एस से। L H S is equal to one plus tan square A upon one plus cot square A, this is equal to one plus tan square A होता है sec square A upon one plus cot square A होता है कॉसेक स्क्वायर ए। सेक होता है वन अपॉन कॉस, यानी कि ये हो जाएगा one upon cos square A whole upon cosec square A हो जाएगा one upon sine square A. This is equal to ये हुआ one upon cos square A into ये पलट करके sine square A upon one हो जाएगा। तो फाइनली ये क्या बन रहा है, one into sine square A sine square A upon cos square A into one cos square A, sine A upon cos A tan A होता है, यानी कि ये हो गया टेन स्क्वायर ए। अब हम लोग कैरी करें मिडिल साइड को, एम एस को। ये है one minus tan A upon one minus cot A whole square, this is equal to one minus tan A होता है sine A upon cos A whole upon one minus cot A होता है cos A upon sine A और फिर इसका होल स्क्वायर। अब यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा कॉस ए, तो हो जाएगा cos A minus sine A whole upon, यहाँ एलसीएम लेंगे तो आएगा साइन ए और यहाँ हो जाएगा sine A minus cos A इसका होल स्क्वायर। अब ये नेक्स्ट क्या हो जाएगा, cos A minus sine A upon cos A into, फिर ये पलट जाएगा तो ये हो जाएगा sine A upon sine A minus cos A.
फिर इसका whole square. This is equal to हो गया, इसको हम लोग यहाँ पर sine A minus cos, यहाँ पर cos A minus sine A है, इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें तो ये भी पलट करके इसकी तरह हो जाएगा। तो साइन पलट कर, करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दें, तो ये हो गया माइनस वन इंटू, फिर यहाँ पर ये हो जाएगा sine A minus cos A हो जाएगा, अब ये अपॉन में cos A into sine A upon sine A minus cos A, और फिर इस पूरे का होल स्क्वायर। अब sine A minus cos A से sine A minus cos A cancel हो गया, हमारे पास बचा क्या, ये माइनस और sine A upon cos A tan A, और फिर इसका होल स्क्वायर, माइनस का स्क्वायर प्लस जो कि लिखने की जरूरत नहीं है, और टेन का स्क्वायर टेन स्क्वायर ए। अब हम देखते हैं कि एल एच एस जब हमने सॉल्व किया तो टेन स्क्वायर ए आया, मिडिल साइड जब हमने सॉल्व किया तो टेन स्क्वायर ए आया, और आर एच एस भी यहाँ पर टेन स्क्वायर ए दिया है, यानी कि देयरफॉर ये L H S is equal to M S is equal to R H S हो गया, और यही हमको प्रूफ करना था, हेंस प्रूव्ड। तो यहाँ पर ये exercise 8.4 फिनिश होता है और chapter 8 भी फिनिश होता है। अब जब हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो chapter 9 some applications of trigonometry उसको पढ़ेंगे। अभी आपकी जिम्मेदारी है कि आप इस चैप्टर पर कमांड करें।